हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LLB videos में। आज हम बात करते हैं आईपीसी के सेक्शन 362 की। 362 में अपहरण यानी Abduction के बारे में बताया गया है। कुछ लोगों का मानना है कि अपहरण और किडनैपिंग एक ही शब्द हो, लेकिन इंडियन पेनल कोड यानी भारतीय दंड संहिता में इनकी अलग अलग परिभाषाएँ दी गई है अलग अलग सेक्शन में डिफाइन किया गया है। अपहरण को इंग्लिश में Abduction कहते हैं और व्यपहरण को इंग्लिश में किडनैपिंग कहते हैं। दोनों ही शब्दों की परिभाषा भारतीय कानून में अलग अलग है। चलिए जानते हैं कि अपहरण क्या है। अपहरण किसी भी आयु वाले व्यक्ति का हो सकता है। वहीं किडनैपिंग में बच्चे या 18 वर्ष से कम आयु के किसी भी वर्ग का हो सकता है। अपहरण अभिभावक की देखरेख में हो ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि पीड़ित व्यक्ति किसी भी आयु वर्ग का हो सकता है। अपहरण किसी भी व्यक्ति का किया जा सकता है, चाहे वह बूढ़ा हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो जवान हो, किसी भी व्यक्ति का अपहरण किया जा सकता है। जब कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति का अपहरण करता है तो वह उसमें बल का प्रयोग करता है, कपटपूर्ण तरीके से, मतलब झूठ झूठ बोल के किसी भी तरीके से, या धमकियाँ दे के गन पॉइंट पे किसी भी तरीके से व्यक्ति व्यक्ति का अपहरण कर सकता है। एवं अपहरण का अपराध निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। अपहरण के मामले में छल, कपट या बल का प्रयोग किया जाता है। वहीं किडनैपिंग में बल का होना आवश्यक नहीं होता है। व्यक्ति लालच देकर या प्रेरित करके उसे अपने साथ ले जाने के लिए तैयार करता है। आईपीसी की धारा 362 में अपहरण को परिभाषित कर किया गया है। इसमें कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को एक स्थान से जाने के लिए विवश करता है तब यह अपहरण का अपराध किया जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं, चलिए। ए नाम का एक व्यक्ति एक दुकान का मालिक है और शाम को दुकान बंद करके वह अपने घर जाता है। कुछ लोग ए को ज़बरदस्ती वैन में बिठाकर ले जाते हैं। वह व्यक्ति का उद्देश्य अपहरण का पूर्ण हो गया है। उसके बाद ए को मार भी सकते हैं या फिरौती की मांग भी कर सकते हैं, पर यहाँ अपहरण का अपराध घटित हो गया है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के लिए LLB videos को फॉलो करें एंड सब्सक्राइब। Thank.